हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये NCERT का मैथ Class 6 का है, ये चैप्टर 5 है, Ex5.2। तो आज हम लोग इसको Solve करेंगे। यहाँ पे क्या क्वेश्चन दिया हुआ है, सबसे पहले हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। What fraction of clockwise revolution does the hour hand of a clock turn through when it goes from? एक घड़ी का आवर हैंड जो है अगर क्लॉकवाइज मतलब घड़ी जिस तरह से घूमती है उसी तरह से घूमे और यहाँ से यहाँ तक चलता है तो वो कितना फ्रैक्शन, मतलब फ्रैक्शन में इसका आंसर देना है, कितना फ्रैक्शन वो रेवोल्यूट करता है मतलब घूमता है। तो कहाँ से कहाँ तक दिया हुआ है, जैसे ए नंबर में दिया हुआ है थ्री टू नाइन, थ्री से अगर नाइन तक घूमते हुए जाता है तो वो किस फ्रैक्शन को बनाता है। तो एक घड़ी जो है, सबसे पहले इसको समझने के लिए हम एक घड़ी बना लेते हैं। इस तरह से इस घड़ी को ध्यान से देखने पर हमें पता चलता है कि ये फोर भाग में बंटा हुआ है। तो यहाँ पे सबसे पहले इसका क्या आंसर आ सकता है, इसका आंसर आ सकता है फर्स्ट में हम फोर भाग है तो नीचे में फ्रैक्शन बनाना है तो नीचे में फोर रहेगा, और जैसे कि अगर एक भाग आता है तो वन बाय फोर हो जाएगा, ठीक है। और अगर दो भाग आता है तो टू बाय फोर अगर हम लिखते हैं तो उसी को यहाँ पे अगर यहाँ से आधा चलता है इतना दूर तक तो उसको टू बाय फोर लिख सकते हैं, लेकिन टू बाय फोर जो होता है वो कट के वन बाय टू बन जाता है। तो मतलब आधा का मतलब होता है वन बाय टू। ये आंसर आ सकता है या ये आंसर आ सकता है। अगर तीन भाग चलता है यहाँ, यहाँ से लेके यहाँ तक तो उसका आंसर आ सकता है three by four, three by four, या फिर पूरा घूम जाता है तो उसका आंसर हो जाएगा वन ही आ जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं, यहाँ पे थ्री से नाइन, तो थ्री कहाँ है, यहाँ से लेके यहाँ तक चल रहा है, यहाँ तक ये घूम रहा है, तो इसका मतलब है कि ये आधा घूम रहा है। तो आधा का मतलब क्या होता है, वन बाई टू। तो वन बाई टू यहाँ पे इसका आंसर क्या आ जाएगा, one by two, one by two, ये आंसर हो गया। अब फोर से सेवन, तो फोर से सेवन, फोर कहाँ होता है, फोर यहाँ पे होता है, थ्री के बाद फोर, थ्री स्टेप चलता है, ये फोर है, फाइव है और ये सिक्स सेवन। तो यहाँ से फोर से चल रहा है तो वन टू थ्री, जब तीन स्टेप चलेगा तो इसका मतलब होता है कि वन बाय फोर भाग होता है, तो वन बाय फोर हो जाएगा। तो ये इसका वन बाय फोर इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद सेवन से टेन चलता है, तो सेवन, सेवन कहाँ है, यहाँ पे है, तो वन टू थ्री, फिर थ्री स्टेप चल रहा है, तो इसका मतलब है कि फिर वन बाय फोर चल रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पे हम लिख लेते हैं वन बाय फोर, ये आंसर हो गया। उसके बाद यहाँ पे ट्वेल्व टू नाइन, ट्वेल्व कहाँ है, यहाँ, यहाँ से यहाँ चला, फिर यहाँ चला, ये आधा हो गया, और फिर यहाँ चला, मतलब तीन भाग चला। तो तीन भाग चलने का मतलब है कि थ्री बाई फोर, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, थ्री बाई फोर, ये हो गया। उसके बाद वन से टेन चल रहा है, मतलब वन कहाँ है, वन यहाँ है, टू यहाँ है, तो वन से लेके यहाँ से चलते चलते तो यहाँ से तीन भाग कहाँ है, एक दो तीन, एक हुआ, फिर एक दो तीन, दो हुआ, फिर एक दो तीन, टेन तक चल रहा है, मतलब तीन भाग ये चला, तो तीन भाग मतलब थ्री बाई फोर, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, थ्री बाई फोर, ये हो गया। उसके बाद सिक्स टू थ्री चल रहा है, तो यहाँ सिक्स है और फिर यहाँ से चलते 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 यहाँ एक भाग यहाँ हो गया, दूसरा तीसरा, तो तीन भाग हो गया, यहाँ तक चला तो, तो इसका भी आंसर हो जाएगा थ्री बाई फोर।
थ्री बाई फोर। इस तरह से हम इसका आंसर निकाल सकते हैं। ये कंप्लीट हो गया। आप जब भी इसको बनाएं आपको प्रॉब्लम होगा तो इस तरह से घड़ी बनाकर आप बना सकते हैं। इस तरह से आप आसानी से बना सकते हैं और इसमें गलती होने की संभावना नहीं रहेगा। इसके बाद question number two, where will the hand of a clock stop if, घड़ी की सुई आवर हैंड जो है कहाँ पे रुकेगी अगर वो यहाँ से चलती है, स्टार्ट एट ट्वेल्व, बारह पर से चलती है and makes one by two of a revolution clockwise. Clockwise मतलब घड़ी जैसे घूमती है उसी तरह से। अगर एंटी क्लॉकवाइज बोलता है तो घड़ी जैसे घूमती है उसका उल्टा हो जाएगा। यहाँ पे बारह से चल रहा है और हाफ बारह से आधा चलना है, या इसी घड़ी से भी कम कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए आप यहाँ ट्वेल्व है तो ट्वेल्व यहाँ से और आधा चलना है, तो मैं यहाँ से यहाँ तक चलना है, ये आधा, तो ये आधा हो गया, हाफ हो गया। यहाँ हाफ बतला रहा, वन बाय टू का मतलब हाफ, तो बारह पे सुई थी अभी और अब कहाँ पे सिक्स पे जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सिक्स, सिक्स लिख सकते हैं, आंसर हो गया। Starts at two and makes, फिर आधा बना रहा है, आधा घूम रहा है और क्लॉकवाइज मतलब जैसे घड़ी चलती है, तो अभी कहाँ है टू पर है, तो आधा चलना है, तो आधा मतलब ये सीधा इस तरह से चलेगा। तो यहाँ पे यहाँ जब था तो one two three four five six घर चला था, तो यहाँ है और आधा चलना है तो मतलब यहाँ भी सिक्स घर चलेगा। One two three four five six कहाँ गया, एट पे गया, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा एट, ये हो गया। उसके बाद सी नंबर में starts at five and makes one by four of a revolution, one by four मतलब आधा का आधा हो गया, मतलब एक भाग क्लॉकवाइज फाइव से स्टार्ट किया हुआ है तो यहाँ से मतलब थ्री स्टेप चलेगा, वन टू थ्री, तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा, फाइव से चलेगा वन बाई फोर तो एट होगा इसका आंसर। और डी नंबर में starts at five and makes, five से अब फिर से चल रहा है लेकिन थ्री बाई फोर भाग चल रहा है ऑफ ए रेवोल्यूशन क्लॉकवाइज, सब में क्लॉकवाइज है तो यहाँ से ही चलना है, तो यहाँ थ्री और फिर थ्री सिक्स और थ्री नाइन, नाइन स्टेप चलना है, one two three four five six seven eight nine two, दो बज रहा है तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा टू। इस तरह से इसका आंसर हम लोग निकाल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, तो थ्री में which direction will you face if you start facing, कि आपका फेस जो है कौन से दिशा में होगा। अगर आप घूमना शुरू करते हैं, आपका फेस किधर है, ईस्ट से स्टार्ट करते हैं and make one by two, east से आप स्टार्ट करते हैं, इसीलिए यहाँ एक पिक्चर बना हुआ है, ये ईस्ट है, वेस्ट है, नॉर्थ है, ये साउथ है। तो आप ईस्ट में हैं और क्लॉकवाइज घूमते हैं, क्लॉकवाइज मतलब घड़ी के जैसे घूमते हैं। ईस्ट से आप घूमते हैं आधा, मतलब यहाँ से आप यहाँ सीधा तक इस तरह से घूमते हैं तो आप वेस्ट में जाते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा वेस्ट।
वेस्ट हो गया। East and make one and half of a revolution clockwise, east में है, अभी फिर से बतला रहा है कि ईस्ट में है, तो वन, जब वन मतलब पूरा आप घूमते हैं, पूरा घूमने का मतलब फिर से घूम के आप ईस्ट में आ जाते हैं और फिर हाफ घूमते हैं, फिर यहाँ से फिर हाफ घूमते हैं तो फिर से आप वेस्ट आ जाते हैं। इसमें भी इसका आंसर हो जाएगा वेस्ट, ये वेस्ट हो गया। अब सी नंबर में यहाँ पे west and make three by four, आप वेस्ट में हैं, अब घूमना शुरू किए हैं, लेकिन घूम कैसे रहे हैं, एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज। तो यहाँ पे वेस्ट में है, वेस्ट कहाँ है, यहाँ पे है, और एंटी क्लॉकवाइज इधर नहीं घूम रहे हैं, आप इधर से घूम रहे हैं, और थ्री बाई फोर मतलब एक भाग यहाँ हो गया, दूसरा यहाँ हो गया, तीसरा यहाँ हो गया, थ्री बाई फोर, तो यहाँ इसका आंसर क्या हो जाएगा, नॉर्थ। तो इसका आंसर हो गया नॉर्थ, ये हो गया। उसके बाद क्वेश्चन नंबर डी, अब आप हैं south and make one full revolution, अब साउथ में है और आपको फुल रेवोल्यूशन लेना है, यहाँ से इधर से घूमते हैं क्लॉकवाइज तो फिर घूम के आप साउथ में आएंगे, और फिर इधर से भी घूमते हैं तो घूम के आप इधर आएंगे। तो इसमें इसीलिए कोई भी क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज नहीं दिया हुआ है, इसीलिए यहाँ लिखा हुआ है should we specify clockwise और anti clockwise for this last question, कि लास्ट क्वेश्चन के लिए क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दिया नहीं है, why not, ऐसा क्यों है। तो इसका रीजन सबसे पहले इसका आंसर हो जाएगा साउथ, और ऐसा क्यों होगा तो इसको भी लिख के बतला देना है। तो यहाँ पे मैं एक पेपर ले लेता हूँ और आपको लिख कर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि अगर दोनों तरफ से घूमा जाए तो फिर हम उसी जगह में पहुँच जाएंगे। इस तरह से हम लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है ये, और थ्री का डी नंबर है, तो डी में हम इसका आंसर पहले साउथ हो गया जो कि मैंने वहाँ लिख दिया है, और इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं because in both revolution. इस तरह से हम लिख सकते हैं because in both revolution, अगर हम दोनों तरफ से घूमते हैं we come back to the starting position, तो हम फिर वापस शुरुआत वाला जो पोजीशन था उसी पे हम आ जाते हैं। इसीलिए इसमें क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज नहीं दिया हुआ है। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में क्या कह रहा है। तो यहाँ पे पूछ रहा है what part of revolution have you turn through if you stand facing. यदि आप इस दिशा से घूमते हुए उस दिशा को फेस करते हैं तो फिर आप कितना पार्ट, कितना भाग जो है आप रेवोल्यूट करते हैं, मतलब इसका आंसर जो है आपको फ्रैक्शन में देना है, कितना पार्ट आप टर्न करते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है जैसे ए नंबर में east and turn clockwise to face north. अब ईस्ट में पहले आप हैं और क्लॉकवाइज घूमते हुए आपका फेस अब नॉर्थ में है। तो यहाँ पे जैसे कि ये पिक्चर से हम समझ लेते हैं। यहाँ जैसे दिया हुआ है ईस्ट में हम हैं, ईस्ट में यहाँ है। अब ईस्ट से हम नॉर्थ में जाते हैं क्लॉकवाइज, यहाँ से एक भाग हो गया, दूसरा भाग हो गया, ये तीसरा भाग हो गया, तो थ्री भाग हो गया। तो इसका आंसर हम क्या लिख सकते हैं, तो इसका आंसर हम फ्रैक्शन में लिखना है थ्री बाई फोर, ये हो गया, ये इसका आंसर हो गया। और बी नंबर में यहाँ पे south and turn clockwise to face east, पहले हम साउथ में हैं, तो साउथ यहाँ पे हैं और क्लॉकवाइज हमको टर्न करना है, साउथ से हम ईस्ट जाते हैं, तो यहाँ से वन भाग, टू भाग और ये थ्री भाग, मतलब इसका आंसर भी थ्री बाई फोर होगा, थ्री बाई फोर। उसके बाद सी नंबर में west and turn clockwise to face east, हम वेस्ट में हैं और क्लॉकवाइज चलना है और ईस्ट में जाना है, तो ईस्ट में जाना है तो आ, कितना चला, दो भाग चला, इसका मतलब है कि टू बाई फोर का मतलब हो गया वन बाई टू, तो इसका आंसर हो जाएगा वन बाई टू, तो ये इसका आंसर हो गया। इस तरह से पता चल जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, ये ज़्यादातर समझने का क्वेश्चन है, यहाँ पे विशेष बनाना नहीं है, इसलिए मैं अदर पेपर लेकर नहीं बना रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर फाइव में find the number of right angles, तो राइट एंगल्स का कितनी संख्या होगा ये पूछ रहा है। Turn through by the hour hand, घड़ी की जो आवर हैंड है वो अगर घूमता है यहाँ से वहाँ के कितना दूर तक दिया हुआ है, व्हेन इट गोज फ्रॉम कहाँ से कहाँ तक, थ्री से सिक्स, थ्री से सिक्स घूमता है। तो आप यहाँ पे एक घड़ी बना सकते हैं, क्योंकि अब जो घड़ी बना हुआ है वो काफ़ी दूर हो चुका है। थ्री टू सिक्स यहाँ पे राइट एंगल, तो ये एक इसमें चार राइट एंगल बना हुआ है, एक दो तीन चार, फोर राइट एंगल है। तो यहाँ पे थ्री से हम सिक्स जाते हैं तो वन राइट एंगल होगा, और राइट एंगल की संख्या पूछ रहा है तो वन राइट एंगल, इसका मतलब है कि इसका आंसर हो जाएगा वन, वन हो गया। टू टू एट, टू से यहाँ वन टू, टू से एट जाना है, वन यहाँ पे फोर हो गया, यहाँ फाइव हो गया, और यहाँ सेवन और यहाँ एट, टू से चलना है तो यहाँ से वन टू थ्री, एक right angle, one two three, दो राइट एंगल, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा टू, टू इसका आंसर हो गया। फाइव टू एलेवन कहाँ है, यहाँ पे है फाइव, तो यहाँ से वन टू थ्री एक हो गया, वन टू थ्री दो हो गया, तो यहाँ भी इसका आंसर हो जाएगा टू राइट एंगल्स, टू हो गया। अब टेन टू वन, टेन यहाँ पे हो जाएगा और यहाँ से हम चलते हैं वन तक, तो one two three, three step चलते हैं, इसका मतलब है कि हमको एक राइट एंगल मिलता है यहाँ से लेके यहाँ तक, तो इसका आंसर हो जाएगा वन, यहाँ पे वन लिख लेते हैं। और फिर नेक्स्ट में ई नंबर में दिया हुआ है twelve to nine, twelve, twelve कहाँ पे है, यहाँ पे है, और क्लॉक जो है इधर से चलेगी नहीं, इधर से क्लॉकवाइज चलेगी, तो यहाँ से चलते हुए वन यहाँ तक हुआ, वन राइट एंगल, यहाँ से यहाँ तक टू राइट एंगल, और यहाँ से यहाँ तक थ्री राइट एंगल्स, तो इसका मतलब है कि इसका आंसर हो जाएगा थ्री।
ट्वेल्व टू सिक्स चलेंगे अगर यहाँ से यहाँ तक, तो यहाँ से यहाँ एक राइट एंगल हुआ और यहाँ से यहाँ सिक्स तक टू राइट एंगल्स, इसका मतलब इसका आंसर हो गया टू राइट एंगल्स। इस तरह से हम लोग इसको आंसर कर सकते हैं। ये कंप्लीट हो गया। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स और सेवन दो क्वेश्चन इसमें और दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पे लेते हैं, how many right angles do you make if you start facing. तो यहाँ भी राइट एंगल्स का ही संख्या पूछ रहा है, कितने राइट एंगल्स होंगे अगर आप घूमना शुरू करते हैं किधर से, तो आपका face south and turn clockwise, clockwise घूमना है घड़ी की तरह टू वेस्ट। अगर साउथ से आप वेस्ट घूमते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, एक इस तरह से बना लेते हैं ये और ये डायरेक्शन हम लोग इस तरह से, तो यहाँ पे ईस्ट हो गया और यहाँ पे वेस्ट हो गया, यहाँ पे नॉर्थ हो गया और यहाँ पे साउथ हो गया। अब इससे पता चलेगा हम लोग अभी कहाँ हैं, साउथ में, तो ये साउथ में है, क्लॉकवाइज घूमना है और जाना है वेस्ट, तो यहाँ से यहाँ गए, कितना राइट एंगल्स हुआ, तो राइट एंगल्स यहाँ से यहाँ जाने में वन राइट एंगल, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा वन, वन हो गया। उसी तरह से बी नंबर में north and turn anti clockwise to east, अब हमें यहाँ पे उल्टा घूमना है, नॉर्थ में है ईस्ट जाना है, नॉर्थ अगर ईस्ट जाना है तो सीधा घूमते हैं तो यहाँ चले जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, नॉर्थ से यहाँ उल्टा घूमते हुए जाना है, यहाँ से यहाँ जाएंगे, एक राइट एंगल हुआ, यहाँ से यहाँ दो और यहाँ से यहाँ तीन, तो इसका मतलब है कि थ्री राइट एंगल्स हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा थ्री। उसके बाद यहाँ पे सी नंबर में west to west and turn to west, west से वेस्ट जाना है और यहाँ पे क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज कुछ भी दिया हुआ नहीं है, तो इसका मतलब है कि अगर हम वेस्ट टू वेस्ट मतलब फुल रेवोल्यूशन लेते हैं तो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज वहाँ पे मायने नहीं रखता है। हम यहाँ पे वेस्ट में हैं और फुल रेवोल्यूशन लेते हैं वेस्ट, अगर क्लॉकवाइज लेते हैं इधर से ऐसे घूमते हुए जाते हैं तो यहाँ पे वेस्ट पहुँचते हैं, और अगर इधर से भी घूमते हुए जाते हैं फुल रेवोल्यूशन लेते हैं तो यहाँ भी वेस्ट में ही पहुँचते हैं। आप जहाँ पे हैं वहाँ से फुल रेवोल्यूशन लेते हुए आप फिर वहीं पहुँचते हैं, इसका मतलब चार राइट एंगल्स होगा, तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा फोर, फोर राइट एंगल्स हो गया। उसके बाद डी नंबर में south and turn to north, south and turn to north, यहाँ पे साउथ में है, यहाँ पे है और नॉर्थ में जाना है, तो हम एंटी क्लॉकवाइज चलें या क्लॉकवाइज चलें, हमें दो राइट एंगल्स जाना होगा, दो राइट एंगल्स, इसका मतलब है कि टू राइट एंगल्स हो जाएगा। इस तरह से इसका आंसर आसानी से इस तरह से डायग्राम बना के आप निकाल सकते हैं, इसमें कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेवन, यहाँ पे उसी तरह का क्वेश्चन दिया हुआ है। Where will the hour hand of a clock, एक घड़ी का, अ, ये आवर हैंड जो है वो कहाँ पे होगी, कहाँ पे रुकेगी। इफ़ इट स्टार्ट्स, अगर यह शुरू करती है मतलब चलती है कहाँ से, सिक्स से, and turns through one right angle, six से वन राइट एंगल चलती है। तो इस फिगर से भी समझ सकते हैं हम लोग, मान लेते हैं कि ये ट्वेल्व है, सिक्स है, इस तरह से घड़ी के जो आवर्स हैंड होता है इस तरह से ही चलता है। ये सिक्स हो गया, ये नाइन हो गया, ये थ्री हो गया, इस तरह से यहाँ से भी समझ सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ पे सिक्स से अब चल रहे हैं और वन राइट एंगल चलना है, तो यहाँ से क्लॉक तो इधर ही चलेगी, तो यहाँ से वन राइट एंगल, ये राइट एंगल तो ये बन गया, तो यहाँ से यहाँ गए तो नाइन, इसका मतलब है कि कहाँ पे रुकेगी, नाइन पे रुकेगी, तो इसका आंसर हो जाएगा नाइन। उसके बाद फ्रॉम एट एंड टर्न्स, अब एट से चल रही है, दो राइट एंगल चलना है, तो एट कहाँ हो जा रहा है, ये सेवन हो गया, ये एट हो गया। अब यहाँ से चलना है, दो राइट एंगल का मतलब है कि इसको छः स्टेप चलना पड़ेगा, यहाँ से one two three four five six, इसका मतलब है कि टू यहाँ पे आ रहा है, तो यहाँ से एट से अगर हम चलते हैं तो यहाँ पे दो राइट एंगल चलते हैं तो टू तक हम जाएंगे, टू में स्टॉप करेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा दो बजे, मतलब टू पर। और उसके बाद सी में from ten and turns through three right angles, ten से तीन राइट एंगल चलना है, टेन कहाँ है, नाइन टेन, तो तीन राइट एंगल का मतलब होता है एक राइट एंगल में तीन स्टेप होता है, तो तीन राइट एंगल का मतलब थ्री थ्री जा नाइन, नाइन स्टेप हो जाएगा, तो यहाँ टेन है, one two three four five six seven eight nine, मतलब सिक्स के बाद यहाँ सेवन, तो सेवन पे ये हैंड जो है our hand वहाँ पे रुकेगी, तो इसका आंसर हो जाएगा seven. Last question D number का seven, from seven and turns through two straight angles, seven से वो चलना शुरू किया है, दो स्ट्रेट एंगल चलती है। स्ट्रेट एंगल का मतलब होता है 180 डिग्री और फिर डबल, मतलब 180 360, मतलब जहाँ से चली थी वहीं पे उसको चलना है, मतलब फुल रेवोल्यूशन इसको लेना है। सेवन ओ क्लॉक से यहाँ से चल रही है तो यहाँ से तो सेवन से फिर सेवन आ गई, इसका मतलब है कि इसका आंसर हो जाएगा सेवन। सेवन से घूमकर पूरा रेवोल्यूशन लेगा। स्ट्रेट एंगल का मतलब 180 डिग्री आधा होता है और दो राइट एंगल का मतलब होता है कि वो पूरा रेवोल्यूशन लेगी, इसका मतलब जहाँ था वहीं पे पहुँच जाएगी, इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा सेवन। और इस तरह से एक्सरसाइज 5.2 पूरी तरह से यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। अगर आप लोगों को किसी तरह का कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके डाउट को दूर करने का पूरा प्रयास करूंगा। अगर हमारा यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसके अगले एक्सरसाइज को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में Solve करेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।